Hi everyone, welcome back to shine classes. First of all good evening. कैसे हैं आप सब? होपफुली सभी बहुत अच्छे हैं। चलिए आइए बढ़ते हैं अपने क्लास की तरफ। एक बहुत ही अच्छी सी क्लास करते हैं जहाँ पर मैं संस्कृत की क्लास कर रही हूँ, क्योंकि संस्कृत में सिर्फ हमने अभी तक एक ही क्लास की हुई है। अब बारी है थोड़ा सा टफ चीज़ों को भी ध्यान में रखते हैं। मैथ फिलहाल अभी तक नहीं हो पाई है, वो भी जल्दी ही हो जाएगी, क्योंकि थोड़ा सा चीज़ें हैं जो ऊपर नीचे हो रही हैं, बट कोशिश है कि चीज़ें कर ली जाएँ। और फ़िलहाल के जितना इम्पोर्टेंट होगा, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको बताने की पूरी कोशिश करूँगी हर सब्जेक्ट की। ठीक है, आप जुड़े हैं मेरे साथ, मैं हूँ शालिनी, सभी का स्वागत है। आप सभी का रिजल्ट आ चुका है। अब थोड़ा सा हार्ड वर्क ज़्यादा करिए, वन बाई वन करके करिए। एक बैक करेंगे तो प्रॉब्लम होगी। अगर आप डेली कर रहे हैं तो डेली की हुई चीज़ आपकी प्रैक्टिस वे में हो जाएगी और आपकी चीज़ें आसान हो जाएंगी। इसीलिए वो मैथ हो, संस्कृत हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, आपको उसको रिलेवेंट वक्त देना है, उस पर काम करना है, पढ़ना है, चीज़ों को समझना है, क्वेश्चंस करने हैं, ताकि वो आपको at the end of the आप का जो एग्ज़ाम है उसमें आपको लोड ना हो और आप पहले से हर चीज़ को कवर करके, पढ़ करके, समझ करके चलें। क्लियर? चलिए, अब हमने इसके पहले की संस्कृत की क्लास को किया था। एक क्लास सिर्फ हुई थी जिसमें बेसिक चीज़ें जो आपके सिलेबस में स्टार्टिंग में मेंशन है वो मैंने आपको करवाई थी। अब बारी है हमको यहाँ पर जो चीज़ें पढ़नी है वो है आपके उसके आगे के टॉपिक्स हैं। ये ध्यान रखिएगा कि आपको जब शुरू से मैं क्लास कर रही हूँ, आपको वन बाई वन करके मैं हर सब्जेक्ट देने का प्रयास कर रही हूँ, तो at the end of the exam भी आपको मेरा सपोर्ट करना होगा और ढंग से साथ देते हुए पढ़ना होगा। एक समय पर आइए, आपकी जो क्लास है नौ बजे हो रही है, सिर्फ एक ही क्लास आपकी भी कर रही हूँ, आपके तीन जूनियर जो है उनकी भी सिर्फ एक क्लास कर रही हूँ। दोनों सेमेस्टर्स की एक ही क्लास ही हो पा रही है मेरे से, तो वो आपको वन बाई वन करके डेली बेसिस पे मिल जाएंगी। अब आपका भी साथ है, आपका होना ही चाहिए मेरे साथ सपोर्ट, ताकि मैं आपको जब आपको पहले से हर सब्जेक्ट करा रही हूँ तो आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, आप भी लॉयल्टी के साथ जो है चीज़ों को समझें, करें और प्रॉपर तरीके से देखें। ठीक है, समझ में आई बात? चलिए अब बढ़ते हैं संस्कृत की क्लास में। यहाँ पर जो दूसरी क्लास है, पहली क्लास हुई है, वन बाई वन करके चीज़ों को कवर कर लेंगे, प्रॉब्लम नहीं होगी। आपके इस हिंदी के सिलेबस में, इवन आपके संस्कृत के सिलेबस में उच्चारण स्थान से संबंधित हमेशा बहुत सारे टॉपिक आते हैं। कई चीज़ें हमेशा पूछी गई हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो समझना भी ज़रूरी है, क्योंकि उच्चारण स्थान हमें, अगर हम हिंदी ग्रामर की बात करते हैं तो उसमें भी हमें कई बार पूछा जाता है, हम अगर संस्कृत की बात करते हैं तो उसमें भी हमें बहुत बार पूछा जाता है। तो इसके लिए वर्णों के उच्चारण स्थान को ज़रूरी है समझना कि क्या है, कैसे है, क्या हमें इसमें देखना है, क्या नहीं। तो बढ़ते हैं आगे, वन बाई वन चीज़ों को समझते हैं कि ये है ही क्या। देखिए, वर्ण क्या होता है आपको पता है। उच्चारण स्थान वर्णों का, जहाँ से हम उनको उच्चारण कर रहे हैं, समझ रहे हैं, उनके बारे में हमें जानना है, तो समझना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, चलिए कई सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी है, समझा दी है, बता दी है, तो थोड़ा सा ध्यान से सुनते हुए चलेगा। कोई प्रॉब्लम है तो उसको मल्टीपल टाइम देखिए, चाहिए आपकी दिक्कत दूर हो जाएगी। बात कर लेते हैं वर्णों के उच्चारण स्थान ये हैं क्या। वर्णों का उच्चारण मुख के द्वारा होता है। जी हाँ, वर्णों का उच्चारण मुख के द्वारा होता है और सभी वहीं से करते हैं। उस समय हमारी जो एक मतलब रचना है जिसको हम जीभ कहते हैं, मुख के जिस भाग का स्पर्श करती है, मतलब जब हम उच्चारण कर रहे हैं और जो जो सेक्शन या जो जो चीज़ें मुख के भागों को टच करती हुई आगे बढ़ रही हैं, उन्हीं स्थानों को उच्चारण स्थान कहा जाता है। उच्चारण स्थान की परिभाषा संस्कृत में भी आती है, हिंदी में भी आती है, पूछी भी जाती है, तो कई तरीके से चीज़ें होती हैं। तो थोड़ा सा आपको समझते हुए काम करना होगा ताकि आप में प्रॉब्लम ना हो और आप उस चीज़ को वन बाय वन काफ़ी अच्छे तरीके से करते हुए करें, ठीक है। तो यहाँ पर जो उच्चारण स्थान है वो कोई एक दो नहीं है, कई सारे हैं और उन कई सारों में भी कई सारी चीज़ें हैं जो आपको समझ के काम में लानी होगी, देखनी होगी। तो यहाँ पर आपको मैं दिखा देती हूँ, आप देख सकते हो कितना आपसे पूछा जा रहा है क्या है। तो कंठ है, तालु है, मूर्धा है, तंत है, ओष्ठ है, नासिका है, जीवा मूल है, जो हमने हिंदी में बहुत बार पढ़ा है और मैंने उच्चारण स्थान आपको कई बार बताया क्योंकि इससे प्रश्न काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। फिलहाल इसके बारे में संस्कृत के सूत्र से ही हम काफ़ी अच्छा कर पाते हैं, पर थोड़ा सा हमको समझ के चलना होगा, ठीक है। अब देखिए क्या है, वर्णों का उच्चारण स्थान का कंठ का सूत्र है, कंठ है वर्णा, ठीक है, कंठ है वर्णा। इसका सूत्र है अकुह विसर्जनिया नाम कंठा। अकुह विसर्जनिया में ये जो छोटा आ है ये स्वर ले लिया गया, का का मतलब यहाँ पे का वर्ग ले लिया गया, हा हमारा हा इसमें आ गया, ठीक है, और विसर्ग भी इसमें आ गया। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि सूत्र में ही लिखा है कि का वर्ण जो कंठ से उच्चारण होगा वो कौन कौन सा सेट होगा जिसका उच्चारण कंठ से होगा। तो ये चीज़ें इसमें क्लियर ही बताई जा रही हैं, समझाई जा रही है। सूत्र अगर आपको याद है तो आपको ये हर सेमेस्टर में, यूपी टेट में, सी टेट में, हर जगह आपको हेल्प करेगा क्योंकि ये कई तरीके से पूछा जाता है। तो ये सूत्र ही सबसे इम्पोर्टेंट है। बाकी अगर आप याद करते हैं कि कंठ से उच्चारित होने वाले वर्ण को कंठे वर्ण कहते हैं, ये तो परिभाषा हो गई, ये याद ज़रूर करिए। ये हम बनाकर भी लिख सकते हैं, लेकिन ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखनी है। जैसे आप छोटा आ, बड़ा आ, का है, हा है, विसर्ग, ऐसे याद अगर कर रहे हैं तो ये हम क्या होता है कि एक दो ही याद कर पाते हैं, बाकी चीज़ों को भूल जाते हैं। तो उसके लिए जब भी आप कभी रूल नियम के अनुसार चल रहे हैं तो वो चीज़ें आपकी आसान होंगी, आपको प्रॉब्लम्स कम आएगी। तो यहाँ पर पहला जो दिया है वो कंठे वर्ण दिया है, अकु विसर्जनीय नाम कंठा। ये चीज़ आपको सूत्र याद करनी है और सूत्र को समझना है कि सूत्र में क्या लिखा हुआ है जिससे कंठ से उच्चारण होने वाले सभी वर्णों के बारे में उसमें लिखा रहे। इस सूत्र से ही आप पहचान बनाकर लिख लें। बात समझ में आई? तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, जिसमें छोटा बड़ा का पूरा संज्ञा रहेगा, इसमें का का पूरा वर्ग रहेगा, हा का रहेगा और विसर्ग का रहेगा। इसीलिए छोटा आ बड़ा आ ये सब स्वर्ग में, स्वर में आ गए, स्वर में आ गए, का वर्ग भी इसमें आ गया, हा भी आ गया और विसर्ग भी आ गया। तो ये इतने ही हैं जो कंठ से उच्चारण होते, इनके अलावा कंठ से कोई और उच्चारण नहीं होगा। ठीक है, तो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए अको विसर्जनीय नाम कंठा, तो इस तरीके से आपका ये कंठ या गला आपका ये है, तो ये आपको समझ के चलना है। क्लियर है? आगे आइए बात कर लेते हैं तालु की। तालु का जो सूत्र है वो है ईचू यशा नाम तालु। ईचू यशा नाम तालु। ई का मतलब यहाँ पे जानते हैं क्या? छोटी ई स्वर और बड़ी ई। चा का मतलब, चू का मतलब यहाँ पे क्या है? चा वर्ग। या का मतलब यहाँ पर क्या है? या। सीटी वाले सा का मतलब क्या है? सा। तो इन सब का उच्चारण किससे होगा? तालु से होगा। इनके सिवा ये तालु के सिवा ये किसी और से उच्चारित नहीं होंगे और इनके सिवा तालु से कोई और उच्चारित नहीं होगा। ये निश्चित है, ये बदलते नहीं है बार बार। तो ये चीज़ें आपको समझ कर चलनी होगी ताकि प्रॉब्लम्स आपको कम आए। और सूत्र अगर याद है तो आप हमेशा ऐसे प्रश्न जो उच्चारण से संबंधित हैं वो आप डेफिनेटली कर लेंगे विदाउट एनी प्रॉब्लम और विदाउट एनी इशू। क्लियर? आगे बढ़े। अब देखिए यहाँ पे जैसे तालव्य वर्ण किसे कहते हैं, तालव्य व्यंजन किसे कहते हैं, ये पूछा जाता है। तो जो वर्ण तालु से उच्चारित होते हैं उन्हें हम तालव्य वर्ण या तालव्य व्यंजन कहते हैं। छोटी ई बड़ी ई का स्वर्ग है, चा वर्ग है, या और शा है, जो कि बहुत ही साधारण सा और सिंपल सा दिया गया है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं, चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट है। वर्ण के उच्चारण स्थान की बात कर लेते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं जो कि आपको समझते हुए चलनी होंगी, देखते हुए चलनी होंगी क्लियर कट में। अब मैंने आपको ये तो बता दिया है, ठीक है, तो ये आपका हो गया। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं तीसरा। तीसरा है रीटू रसानाम मूर्धा। तीसरा क्या है? रीटू रसानाम मूर्धा। जिन वर्णों का उच्चारण स्थान मूर्धा से है मूर्धन्य वर्ण कहलाते हैं। जिन वर्णों का उच्चारण स्थान मूर्धा से है उन्हें मूर्धन्य वर्ण कहलाते हैं। तो यहाँ पर री है, री है, टा वर्ग पूरा है, रा है, शा है, ये सारे के सारे मूर्धन्य से उच्चारित होते हैं। उनका सूत्र रीटू रसानाम मूर्धा है। आगे बढ़ते हैं, सिंपल है, बहुत बार बताया है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको दिक्कत देगा, तो थोड़ा सा ध्यान देते हुए चीज़ों को समझते हुए चलिए। क्लास पसंद आई तो फटाफट लाइक करिए, फिर आगे बढ़ते चलिए। जिन्होंने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए मैं बहुत ही मतलब मुश्किल से हर चीज़ अरेंज कर पा रही हूँ इस बार, ठीक है। प्रॉब्लम्स बहुत है, काम बहुत ज़्यादा है, लेकिन यह है कि चीज़ें मेंटेन हो रही हैं, तो आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप समय पर आएँ, चीज़ों को आप लोग का सपोर्ट आएगा, आप लोग के व्यूज़ आएंगे, आप लोग समाज के साथ कमेंट करेंगे, डेली आएंगे क्लास में, मुझे कमेंट्स दिखने चाहिए, आपके व्यूज़ दिखने चाहिए, उस तरीके से फिर आपको मेंटेन करना है, आपको रिजल्ट अच्छे लेने हैं, फिर मेहनत करनी है। हम जब यहाँ से पढ़ते हैं तो चीज़ें फ़िलहाल के लिए कवर हो जाती हैं, तो थोड़ा सा अब मैं जब मेहनत कर रही हूँ तो आप अगर अपना सपोर्ट करेंगे, समर्थन दिखाएंगे, तो मैं डेली बेसिस पे फिर आप लोगों की कोई गैपिंग नहीं होगी और हर सब्जेक्ट की क्लासेस होगी। बात आपको पता है कि अगर मैं कहती हूँ तो करती हूँ, नहीं तो मैं कहती नहीं हूँ, ठीक है। समझ में आई बातें क्लियर कट में सभी को? आगे बढ़े, चलिए बात कर लेते हैं दंता की। तो दंता का सूत्र यहाँ पर है लीतु लसा नाम दंसा। क्या है? लीतु लसा नाम दंता। लीतु लसा नाम दंता में क्या है कि जिन वर्णों का उच्चारण दांत से होता है, जिन वर्णों का उच्चारण स्थान दांत से होता है वो दंतय वर्ण कहलाते हैं। यहाँ पर री है, ला के नीचे रा लगा हुआ है, ता वर्ग पूरा इसमें आएगा, ला आएगा और शा आएगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पर इसका उच्चारण करते हैं, इसको लीतु लसा नाम दंता कहते हैं। हम आगे बढ़ते हैं और आगे चलते हैं, कुछ चीज़ों को और समझते हैं। बात करते हैं ओष्ठा की। ओष्ठा का सूत्र क्या है? उप उपधमानी नाम ओष्ठा, उप उपधमानी नाम ओष्ठा। जो वर्ण ओष्ठ से बोले जाते हैं उन्हें हम ओष्ठ वर्ण कहते हैं। जो वर्ण ओष्ठ से बोले जाते हैं उन्हें हम ओष्ठ वर्ण कहते हैं, जिसमें छोटा उ आएगा, बड़ा उ आएगा, पा का पूरा वर्ग आएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। ये सूत्र है, कई बार पूछा जाता है, आपको उसका जो सूत्र है वो भी आना चाहिए, क्योंकि सूत्र संस्कृत सेक्शन में आते हैं, हिंदी में तो नहीं आते लेकिन संस्कृत में आते हैं, तो ये आपको प्रिपेयर करना होगा। इसीलिए मैं आपको इन सूत्रों से ये आपकी बार उच्चारण स्थान पूरा बता रही हूँ, ताकि आप गलतियाँ ना करिए, उस वक्त प्रॉब्लम आप ना पड़ो, ठीक है। आगे बढ़े, यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे चलिए, नासिका का यहाँ क्या है, तो यहाँ पर रंगा नामा नाम नासिका पढ़ते हैं या इंगा इया नाम नासमा पढ़ते हैं, आप चाहे जो पढ़ लो। जिन वर्णों का उच्चारण स्थान नाक से होता है वो नासिका कहलाते हैं। अंगा है, इया है, डा है, ना है, मा है, ये हर वर्ग का लास्ट वाला होता है, पंचम वर्ण भी इनका कहा जाता है। तो नासिका वाला सूत्र भी प्रश्न ले आता है, क्वेश्चन आते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए करेंगे तो प्रॉब्लम कम होगी, चीज़ें आसान हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं, जीवा मूली चीज़ों को देखते हैं। तो यहाँ पर जीवा मूलम वर्णों का उच्चारण स्थान जीवा मूल से होता है, जहाँ पर का आएगा, खा आएगा, गा आएगा, घा आएगा, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं। आगे बढ़िए, कंठ तालव का, कंठ तालव इसमें दो मिलकर है, कंठ भी है तालव भी है, दोनों को मिलाकर ऐदतो कंठ तालु है। इनका उच्चारण स्थान किससे होता है, तो वो यहाँ पर है, जिन वर्णों का उच्चारण कंठ और तालु दोनों से होता है, दोनों को मिलाकर होता है, वो कंठ तालव कहलाते हैं। ए और ए जो है वो इसी में आते हैं, ए और एव जो है वो इसी में आते हैं। आगे बढ़िए, कंठोष्ठ क्या है, औदतो कंठोष्ठम, और कंठोष्ठ क्या है, औदतो कंठोष्ठम। जिन वर्णों का उच्चारण कंठ और ओष्ठ दोनों से होता है वो कंठोष्ठ कहलाते हैं। ओ और अ जो है वो कंठोष्ठ हैं, ओ और अ जो है वो कंठोष्ठ वर्ण हैं।
ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चंस आएंगे, एमसीक्यूज़ के फॉर्म में आएंगे, टिक करने को आएंगे। आपको पता है, आपने दो पेपर दिया है, अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो हर तरीके से खुद को प्रिपेयर रखिए। आगे बढ़ते बात करते हैं दंतोष्ठ सूत्र की। वकारो दंतोष्ठस्थ या वकारो दंतोष्ठम, जिन वर्णों का उच्चारण दांत और ओंठ दोनों से होता है उसको दंतोष्ठ कहते हैं, जिसमें वा जो है आपके दंतोष्ठ वर्ण के साथ ही आएगा। तो ये वा जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, तो ध्यान में रखते हुए काम करना आपको पड़ेगा। ठीक है, कोई प्रॉब्लम होती है तो पूछिएगा, जितना होगा आपकी हेल्प ज़रूर किएगा ताकि आपका प्रॉब्लम ना हो और आप समझ जाएं। ठीक है, सिंपल है, बेसिक है, अगर समझ में चीज़ें आ रही हैं तब आप आराम से यहाँ पर कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको कोई दिक्कत होती है तो मल्टीपल टाइम चीज़ों का रिवीजन करिए, प्रॉब्लम्स आपकी दूर हो जाएंगी। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए आपके जैसे सूत्र वगैरह या जो भी था वो मैंने आपको बता दिया, वो उम्मीद है कि आपको समझ में भी आया होगा और चीज़ें भी आसान होंगी, लेकिन ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। देखते हैं, यहाँ तक हमने कर लिया। ये सूत्र नया नहीं है, कई बार पढ़ा है, तो इतनी प्रॉब्लम किसी को नहीं होगी। अब बात कर लेते हैं उस मेन टॉपिक की जो हमने अभी तक नहीं पढ़ा है। बहुत सारे लोगों ने पढ़ा होगा B A, B S, B A में या एम ए में जो भी करते हैं, बट ये कि बहुत सारी चीज़ें इसमें नई हैं, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। जो टॉपिक है, जो थंबनेल पे लिखा हुआ है मेन टॉपिक, वो है माहेश्वर सूत्र। माहेश्वर सूत्र संस्कृत में है और इस सेमेस्टर में पढ़ना आपको पड़ेगा ध्यान से। माहेश्वर सूत्र क्या होता है, ये सीधा आपको दो से तीन नंबर का लिखने को दो नंबर को आता है, और तीन नंबर की बात करें तो सूत्र के जो अंदर चीज़ें दी गई हैं उनसे हमको एक एमसीक्यू भी बनता है, तो इसीलिए मैंने कहा कि दो से तीन ये बनता है। माहेश्वर सूत्र क्या है, माहेश्वर क्या है, इस सूत्र से आप क्या समझते हैं। माहेश्वर सूत्र के बारे में प्रश्न हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा, लिखने को आएगा, एक हंड्रेड परसेंट आपको टिक करने को आएगा, तो ये पता होना चाहिए, तभी आप ऐसा नहीं कर पाएंगे गलत। ठीक है, माहेश्वर सूत्र अष्टाध्यायी व संस्कृत व्याकरण के चौदह सूत्र हैं। कितने हैं? चौदह। तो ये जो चौदह है, ये संख्या आपसे पूछी जाती है, चौदह है, तेरह है, बारह, अट्ठाईस है, उनतीस है, सोलह है। तो जब पता होगा कि ये चौदह हैं तभी आप चौदह वाले पर टिक कर पाएंगे कि नहीं। तो ये चीज़ें नहीं मालूम है तो समझते हुए चलिए ताकि प्रॉब्लम्स आपकी कम हो और आप हर चीज़ को बेहतरीन तरीके से समझ पाएँ, ताकि प्रॉब्लम्स में क्वेश्चन जब आए तो आप टिक कर पाएँ। तो ये हैं जिनका प्रयोग पाणिनि ने व्याकरण के नियमों को लघु रूप दिया। तो किसने दिया है? महर्षि पाणिनि ने। तो कभी-कभी ये चौदह सूत्र हैं, कितने सूत्र हैं, माहेश्वर सूत्रों की संख्या कितनी है, ये पूछता है। साथ ही साथ आपको उनके नाम पूछता है कि ले कौन आया, किसके नाम से है, किसने इसको बनाया, इन चीज़ों से प्रश्न बनता है। माहेश्वर सूत्र को संस्कृत व्याकरण का आधार माना जाता है। जैसे हर चीज़ का एक अपना आधार है, बेस है। अगर हम उसी जगह संस्कृत व्याकरण की बात कर रहे हैं, हम संस्कृत में पढ़ रहे हैं, चीज़ों को समझ रहे हैं, तो ये आपको समझना होगा कि माहेश्वर सूत्र में संस्कृत व्याकरण को ही आधार मानकर सारी चीज़ें बनाई गई हैं या उन पर आधारित हैं। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पर माहेश्वर सूत्र की उत्पत्ति कैसे हुई। माहेश्वर सूत्र की उत्पत्ति ऐसा माना जाता है कि पाणिनि की पाणिनि की निरंतर आराधना से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने डमरू बजाकर तांडव नृत्य किया था और डमरू की आवाज़ सुनकर पाणिनि ने माहेश्वर सूत्र की रचना की थी, ऐसा कहा जाता है। किसी ने देखा नहीं, कोई प्रूफ नहीं, सिर्फ यह बातें कही जाती हैं। तो इसका एक सूत्र है, आपको माहेश्वर सूत्र पढ़ना होगा, याद करना होगा। थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम्स होती है, बहुत तो नहीं होती, पर पढ़ने में थोड़ा थोड़ा दिक्कतें सभी को होती हैं। तो ये सूत्र अगर आपको याद नहीं है तो आज मैं आपको पढ़ा रही हूँ, दिखा रही हूँ। इसको कॉपी में नोट डाउन करिए और इसको मल्टीपल टाइम रिवीजन करिए, साथ ही साथ इसकी वर्तनी भी लिखने की कोशिश करिए, क्योंकि ये कई बार आपसे पूछा जा चुका है और पूछा जाएगा, तो आपको पता होना चाहिए। जैसे यहाँ पे है नृत्या ना नित्यावासने, ठीक है, ना नित्यावासने नटराज रासो ननाद ढक्कनम नव पंचवारम। बहुत बार आप जब इस चीज़ को मल्टीपल टाइम रिपीट करेंगे तो आपका भी क्लियर हो जाएगा। फिर यहाँ पर है उद्धर, यहाँ पर लिखा है उद धातु कर्म काम सनकादि सिद्ध धाने तद विस्मर विमर्शे सवशिव सूत्र जालम। ठीक है, इस तरीके से ये सूत्र है, इसको आप मल्टीपल टाइम रिवीजन करिए, बार बार बोलिए, इसकी वर्तनी सही करिए, फिर धीरे धीरे करके याद हो जाएगा। एक पैक नहीं करिएगा, प्रॉब्लम में पड़ जाएंगे, क्योंकि ये सूत्र भी कभी कभी पेपर में कहा गया है कि माहेश्वर सूत्र की पंक्तियाँ लिखिए, माहेश्वर सूत्र को बताइए, परिभाषा सहित दिखाइए, तो वहाँ पर लिखना होगा। ठीक है, ध्यान से समझते हुए चलिए ताकि गलतियाँ ना हो। अब इनका मैं आपको अर्थ बता देती हूँ। नृत्य के समाप्ति पर शिव ने सनकादि ऋषियों की सिद्धि और कामना की पूर्ति के लिए चौदह बार डमरू बजाया था, इसलिए चौदह टोटल की संख्या है और चौदह को ही शिवसूत्र का ये जाल पर बना हुआ कहा था कि शिव शिवसूत्र जालम है माहेश्वर सूत्र। ठीक है, अब मैं आपको दिखा देती हूँ क्या क्या है। पहले में है आ है, ई है, उ है और ड़ा है। दूसरे में री है, ली है, का है, ए है, ओ है, अंगा है, ए है, औ है। चाहे आप सोचिए कि इसको वर्णमाला की तरह एक क्रम में लिख दिए तो आप नहीं लिख सकते, उसका क्रम वर्णमाला का जो क्रम है वो अलग है और इस सूत्र का जो चौदह क्रम है वो अलग है, तो एक करने की कोशिश नहीं करिएगा। फिर यहाँ पर हा है, या है, हा हा है, या है, वा है, रा है, टा है, ला है, ड़ा है, अंगा है, माँ है, ये पंचम वर्ण है एक साथ में है। झ भ ई है, घ ढ ध श है, ज ब ग ड द श है, ख फ छ ट थ च ट त व है, क प या है। इस तरीके से आपको देखना है, श श श है, ह ल है। तो ये जैसे जिस पैटर्न में दिया है आपको ये अगर इसे याद करना है और हमेशा के लिए ध्यान रखिए, ये इंपॉर्टेंट है। संस्कृत की दूसरी क्लास बहुत इंपॉर्टेंट क्योंकि इसमें हर चीज़, हर टॉपिक मैंने आपको जो भी बताया वो एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो ये आपको इसी क्रम में याद करना होगा, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, दस बार आप याद करेंगे, चीज़ें आपको याद होंगी और फिर वन बाई वन करके क्रम में आपको इसको लिख देना है। तो इन यहाँ पर लिखा हुआ इन चौदह सूत्रों का संस्कृत भाषा के सभी वर्णों को समावेशित किया गया है। शुरू में चार सूत्र थे, बाद में फिर दस हुए, फिर आगे चल के इनकी संख्या गणनाएँ होती गई, बढ़ते गए, चीज़ें ऐड होते गए।
स्वर को जिसमें जो यहाँ पर चौदह दिए गए हैं, टोटल चौदह हैं, जिस क्रम में आपको उसी क्रम में याद रखना, ये ध्यान रखना है कि जो चौदह यहाँ पर दिए जा रहे हैं उसमें जो जो स्वर हैं जो आपने हिंदी वर्णमाला में पढ़ रखे हैं, उन स्वरों में ये याद रखना है कि स्वर वर्ण को अच् कहा जाता है। ठीक है, स्वर हिंदी में कहा जाता है, लेकिन उनको अगर हम संस्कृत की जगह जगह पर रख कर बात कर रहे हैं तो उनको अच् कहा जाता है। तो ये आपको नहीं पता है तो ध्यान में रखिए। और व्यंजन जो होते हैं उनको हल कहा जाता है। तो अच् और हल किसे कहते हैं ये पता होना चाहिए। हिंदी में स्वर क्या होता है आपको पता है, हिंदी में व्यंजन क्या होता है ये भी आपको पता है, लेकिन संस्कृत में भी वही चीज़ अच्छ कहलाती, वही चीज़ हल कहलाती। ये एक एम सी क्यू क्वेश्चन भी आता है, तो थोड़ा सा प्रिपेयर रहते हुए काम करिए ताकि प्रॉब्लम्स ना हो और समझ में चीज़ें आ जाएँ। क्लियर है यहाँ तक? तो चलिए आज की क्लास यहाँ पर आपकी बीस मिनट की क्लास हुई, जो मैं आपकी टेन मिनट्स पंद्रह मिनट कर रही तो काफ़ी मैंने बढ़ी भी कल। धीरे धीरे करके ऐसे ही टाइम ड्यूरेशन को हम बड़ा करेंगे, वन बाय वन करके हर सब्जेक्ट को आप लोग की जो क्लास है वो नौ पी एम पर ही होंगी, बाकी कोई टाइम बढ़ेगा तो मैं आपको बताऊंगी। आपकी एक क्लास होगी आपके जूनियर्स की भी, जितना हो सके समय पर आइए, एक साथ आइए, देखिए, सीखिए, समझिए। फिर कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, हेल्प आप सभी की ज़रूर से ज़रूर की जाएगी जितना पॉसिबल होगा। आगे बढ़ते रहिए, सीखते रहिए, समय के साथ पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए, टफ सब्जेक्ट को ज़्यादा वक्त दिए, चीज़ें आसान हो जाएंगी, एग्जाम भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा। सभी सब्जेक्ट के नोट्स अवेलेबल है, यहाँ से पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल पढ़िए, यहाँ से लिख रहे हैं बिल्कुल लिखिए, खुद से नोट्स बना रहे हैं, कुछ कर रहे हैं बिल्कुल करिए। हमें नब्बे परसेंट क्लास के रिजल्ट से मतलब है। जो नहीं कर पा रहे हैं, क्लास नहीं ले पा रहे हैं, देख नहीं पा रहे, आ नहीं पा रहे हैं, बहुत सारी और प्रॉब्लम्स है, वो टेलीग्राम पर जाएँ, वहाँ से नोट्स परचेज करें और अपनी पढ़ाई कॉन्टीन्यूस वे में करें। ठीक है, तो ये रही अपडेट जो मैंने दी। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon, best.